हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है इस powerpoint tutorial में। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि हम कैसे powerpoint की हेल्प से GIF फाइल क्रिएट कर सकते हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe करें और बेल का आइकन दबाएं, जिससे कि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखलाना चाहूँगा कि मैं जब GIF फाइल क्रिएट करूँगा तो वो कैसा दिखेगा और वो वर्क कैसे करेगा। तो हमने यहाँ पे कुछ दो GIF फाइल क्रिएट कर रखा है, आप उसको देखोगे। ये हमारे प्रेजेंटेशन वन और प्रेजेंटेशन टू, ये दो हमने GIF फाइल क्रिएट कर रखा है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा आप देखोगे कि वो GIF फाइल चलने लगेगा। तो इस तरीके से वो GIF फाइल वर्क कर रहा है, ठीक है। इसी तरीके से हमारा दूसरा GIF फाइल है, जो हमारी दूसरी GIF फाइल है। जैसे ही मैं प्रेजेंटेशन टू पे क्लिक करूंगा तो आप देखोगे कुछ इस तरीके से वो वर्क करेगा। तो ये हमने GIF फाइल क्रिएट कर रखा है, ये ऑटोमेटिक चलता रहेगा। ये हमने powerpoint की हेल्प से क्रिएट किया है। तो अब हम देखेंगे कि ये हम दोनों कैसे GIF फाइल क्रिएट कर सकते हैं powerpoint में। तो चलो शुरू करते हैं, देखते हैं कि हम GIF फाइल कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक नया powerpoint फाइल लेते हैं। हमने ये नया ले लिया, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे ब्लैंक लेते हैं। अब हमने ब्लैंक ले लिया। अब हम यहाँ जाएंगे और यहाँ पे आपको ये वाला जो हमारा ए आर सी है उसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हम क्रिएट कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से हम क्रिएट कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ से पकड़ के इसको ऑरेंज पार्ट को और हम इसको जितना चाहें उतना बड़ा कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ जाएंगे शेप आउटलाइन में और यहाँ वेट पे जाएंगे और वेट पे जाने के बाद हम इसको जो इसकी वेट है वो मोटा कर देंगे। उसके बाद शेप आउटलाइन में जाएंगे, यहाँ डैश आएगा, आप इसको एक इस तरीके से लगा सकते हो। फिर यहाँ शेप आउटलाइन में जाओगे और यहाँ पे एरो आप लगा सकते हो। आप एरो हम इस तरीके से एरो लगा देंगे। तो आपने देख लिया, हमने एरो लगा दिया यहाँ पे, ठीक है। ये हमने बना दिया। अब हम इसको क्या करते हैं, थोड़ा बड़ा कर देते हैं इसकी। फिर हम क्या करते हैं, एक कॉपी क्रिएट कर लेते हैं। राइट क्लिक करेंगे, कॉपी और पेस्ट। उसके बाद हम रोटेट में जाएंगे और यहाँ फ्लिप कर देंगे हॉरिजॉन्टल। हॉरिजॉन्टल फ्लिप करेंगे तो ये इस तरीके से आ जाएगा। फिर हम जाएंगे, इस पे क्लिक करेंगे और फ्लिप वर्टिकल कर देंगे तो ये इस तरीके से जाएगा। फिर हम इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ जाएंगे अलाइन में, अलाइन पे क्लिक करेंगे और यहाँ करेंगे अलाइन सेंटर। फिर अलाइन पे क्लिक करेंगे, अलाइन मिडल। अब देखोगे ये दोनों गोला बन गया। फिर हम दोनों को सिलेक्ट करेंगे और कंट्रोल जी प्रेस करेंगे। कंट्रोल जी प्रेस करेंगे तो ये ग्रुपिंग बन जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको इसको हम क्या करेंगे, इसमें एक इफेक्ट डालेंगे, एनिमेशन डालेंगे। तो एनिमेशन डालने के लिए हम एनिमेशन पे जाएंगे और यहाँ पे आपको एनिमेशन आएगा स्पिन। स्पिन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये देखोगे गोला घूमने लगा है, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, एनिमेशन पेन पे जाएंगे और यहाँ राइट क्लिक करेंगे और यहाँ जाएंगे इफेक्ट ऑप्शन पे, यहाँ आपको टाइमिंग आएगा और ये क्या करेंगे, हम इसे सिलेक्ट करेंगे अनटिल एंड ऑफ स्लाइड। तो ये क्या करेगा, इस इसके थ्रू क्या होगा, वो बार बार रिपीट एंड रिपीट करता रहेगा जब तक आप रिपीट करोगे। उसके बाद हम यहाँ जाएंगे विद प्रीवियस सेलेक्ट कर देंगे और F5 प्रेस करेंगे तो देखोगे कि ये रिपीट रिपीट ऑटोमेटिक करता जाएगा जब तक आप इसे रोकोगे नहीं, जब तक वो रिपीट होता जाएगा। अब हम इसको GIF फाइल में कन्वर्ट करते हैं। तो GIF फाइल में कन्वर्ट करने के लिए आपको फाइल में जाना होगा, यहाँ आएगा एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट में ऑप्शन आएगा, यहाँ आएगा क्रिएट ए animated GIF, यहाँ सेलेक्ट करोगे, फिर यहाँ क्रिएट GIF सेलेक्ट करोगे। उसके बाद आप लोकेशन शेयर करोगे, हमने यहाँ न्यू फोल्डर में लोकेशन डाल रखा है, अब इसको यहाँ ला देते हैं, हमने ऑलरेडी यहाँ पे एक बना रखा है, तो हम यहाँ डालते हैं टेस्ट वन और सेव कर देते हैं। तो टेस्ट वन एक करेंगे तो आप जैसे ही इसे ओपन करोगे यहाँ एक टेस्ट वन GIF का फाइल क्रिएट हो गया। अब इस पे हम जैसे ही डबल क्लिक करेंगे आप देखोगे कि ये GIF फाइल क्रिएट हो गया और ये ऑटोमेटिक चलता रहेगा जब तक आप चाहोगे, जब तक ये GIF फाइल क्रिएट हो गया। तो हम इस तरीके से GIF फाइल क्रिएट कर सकते हैं powerpoint में, जो कि ये लेटेस्ट वर्जन ऑफिस 365 में अवेलेबल है GIF फाइल को क्रिएट करने का powerpoint में। उसके बाद हम देखते हैं कि जो हमने दूसरा प्रेजेंटेशन GIF फाइल क्रिएट कर रखा था उसको हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं। उसको हम क्रिएट करने के लिए क्या करते हैं, इसको कर देते हैं हाइड, कि जब हम इसको क्रिएट करें तो वो ना दिखे। उसके बाद हम एक ब्लैंक लेते हैं स्लाइड। उसके बाद हम क्या करते हैं, इंसर्ट में जाएंगे, यहाँ आपको आएगा आइकन, आइकन पे क्लिक करोगे तो यहाँ आपको बहुत सारे आइकन आ जाएगा। तो हम यहाँ से ये वाला आइकन सेलेक्ट कर लेते हैं और इंसर्ट कर देते हैं। तो ये आइकन इंसर्ट हो जाएगा। इस पे सिलेक्ट करोगे तो आपसे ऑप्शन पूछेगा कि किस तरीके से आप उसका जो आइकन है उसको सेट करना चाहते हो कलर। तो हमने इसमें ये कलर सेट कर दिया और इसका साइज बढ़ा दिया। उसके बाद हम क्या करते हैं, जो इसका आउटलाइन है उसका वेट हम बढ़ा देते हैं, ये हमने वेट बढ़ा दिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, फिर होम में जाएंगे, यहाँ जाके हम नीचे आपको ये आएगा कॉल आउट का, तो हम कोई सा भी इसमें कॉल आउट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ एक कॉल आउट ले लेंगे। ये हमने ले लिया और इसको सिलेक्ट करके हम कोई सा भी कलर ले सकते हैं। तो मैंने ये वाला कलर सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। उसके बाद हम डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे टेक्स्ट करने के लिए वो बोलेगा, तो टेक्स्ट हम क्या लिखेंगे, हाई, हाई लिखेंगे और ये लगा देंगे। और हम क्या करेंगे, इसको कर देंगे साइज में बड़ा। साइज में बड़ा करने के लिए हमें क्या करना, होम में जाना होगा और यहाँ साइज आएगा, आप साइज अपने अकॉर्डिंग सेट कर लोगे, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, हमें इसको कॉपी करना है और पेस्ट करना है।
कॉपी करना है, पेस्ट करना है, हमें इसको तीन बार करना है। ठीक है, हमने ये कर दिया। इसके बाद हम इसमें जाते हैं और हम वन बाय वन पहला वाला को हम फिर कलर चेंज कर देंगे। इसका जो टेक्स्ट कलर है रेड में कर देते हैं पहला लेटर, और इसका जो बॉर्डर है उसको हम ग्राफिक फॉर्मेट में जाके जो आउटलाइन का बॉर्डर है उसका कलर हम चेंज कर देते हैं और इसका हम कलर कर देते हैं ये वाला। ठीक है, फिर दूसरे में जाते हैं, दूसरे में जाएंगे हम, फिर आई को सिलेक्ट करेंगे और इसका कलर कर देंगे रेड। ठीक है, उसके बाद हम बॉर्डर पे जाएंगे, जो फॉर्मेट ग्राफिक उसमें जाएंगे और इसका कलर हम कर देंगे रेड। रेड हमने ग्राफिक कर दिया। फिर इस पे जाएंगे, फिर वैसे ही हम इस पे सेलेक्ट करेंगे ये वाला और क्या करेंगे हम इसका कलर रेड कर देंगे। फिर हम इस पे जाएंगे और फॉर्मेट ग्राफिक में जाके यहाँ आउटलाइन है, आउटलाइन का कलर हम फिर चेंज कर देंगे ये वाला, और एक और कॉपी बना लेते हैं तो इसको कॉपी करेंगे और पेस्ट कर देंगे। ठीक है, फिर लास्ट वाले में हम जो हमने पूरा टेक्स्ट लिख रखा है उसको रेड कर देते हैं और इसका बैकग्राउंड हम कोई और कलर में ले लेते हैं और वो कलर ले लेते हैं हम येलो, येलो कलर ले लिया हमने। ठीक है, उसके बाद हमें क्या करना है, सभी स्लाइड को एक साथ सेलेक्ट करना है और हम जाएंगे ट्रांजिशन पे। अब हम इस पे इफेक्ट डाल रहे हैं कि जो हमारा पहला स्लाइड से दूसरे स्लाइड पे मूव हो कितने सेकंड में मूव हो। तो यहाँ हम आफ्टर पे क्लिक करेंगे और यहाँ 50 सेकंड पे हम उसे मूव कर देंगे। तो ये हमने कर दिया और फिर उसके बाद जैसे ही आप F5 press करोगे तो देखोगे कि ये ऑटोमेटिक चलने लगेगा। ठीक है, ये चल गया। फिर अब हम क्या करेंगे, इसको हम GIF फाइल में एक्सपोर्ट कर देंगे। एक्सपोर्ट क्लिक करेंगे, create an animated GIF, create GIF. उसके बाद हम GIF का नाम दे देंगे टेस्ट टू और सेव कर देंगे। सेव कर देंगे तो ये हो गया क्रिएट। फिर हम जाएंगे और यहाँ देखोगे आप टेस्ट टू का GIF फाइल बन गया। अब हम डबल क्लिक करेंगे, देखोगे ये चलने लगेगा। तो ये इस तरीके से वर्क करेगा। तो इस तरीके से आप GIF फाइल क्रिएट कर सकते हो powerpoint में बहुत इजीली, और इस GIF फाइल को आप कहीं पे भी यूज कर सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें और दोस्तों कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। आपके कमेंट हमें मोटिवेट करते हैं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप पे शेयर करें, जिससे कि वो भी कुछ नया सीख सके। धन्यवाद।